चलिए दोस्तों, आज का चैप्टर क्या है? एक्सीडेंट। आज का चैप्टर क्या है? एक्सीडेंट। चलिए आज का पहला सवाल है, दुर्घटना को कितने भागों में बांटा गया है? दुर्घटना को सोलह भागों में बांटा गया। दुर्घटना को कितने भागों में बांटा गया है? सोलह भागों में। दुर्घटना को कुल सोलह भागों में बांटा गया है। दुर्घटना कितने प्रकार का होता है? दुर्घटना पाँच प्रकार का होता है। दुर्घटना पाँच प्रकार का होता है। रेलवे संपत्ति का थ्रेशोल्ड राशि क्या है? रेलवे संपत्ति का थ्रेशोल्ड राशि एक लाख रुपए। कितना है थ्रेशोल्ड राशि? एक लाख रुपए। रेलवे में व्यवधान का थ्रेशोल्ड समय क्या है? तीन से छः घंटा। रेलवे में व्यवधान का थ्रेशोल्ड समय क्या है? तीन से छः घंटा। अगला क्वेश्चन है आपका, रिपोर्टेबल एक्सीडेंट किसे कहते हैं? तो रिपोर्टेबल एक्सीडेंट किसे कहते हैं? जब 24 घंटे तक यातायात बाधित हो तो उसे रिपोर्टेबल यानी सूचित करने योग्य एक्सीडेंट कहते हैं। तो सूचित करने योग्य एक्सीडेंट किसे कहते हैं? जब 24 घंटा तक यातायात बाधित हो जाए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, रिपोर्टेबल एक्सीडेंट की शर्त क्या है? तो रिपोर्टेबल एक्सीडेंट की शर्तें जो है इस प्रकार है। क्या क्या है? जब जीवन की हानि हुई हो, या टक्कर में एक यात्री गाड़ी हो, या या यात्री गाड़ी पटरी से उतर गया हो, या दो करोड़ से अधिक का नुकसान हुआ हो, जब इनमें से कोई भी एक हुआ हो तो वो क्या होगा? रिपोर्टेबल एक्सीडेंट के श्रेणी में आएगा। ठीक है, रिपोर्टेबल एक्सीडेंट के श्रेणी में आने के लिए क्या क्या होना चाहिए? जीवन की हानि होनी चाहिए, टक्कर में कम से कम एक यात्री गाड़ी होना चाहिए, या यात्री गाड़ी पटरी से उतर गया हो, या दो करोड़ से अधिक का नुकसान हुआ हो। अगला क्वेश्चन है आपका, ग्रीन नोटिस कौन जारी करता है? तो ग्रीन नोटिस सीनियर डीएम जारी करता है। ग्रीन नोटिस कौन जारी करता है? सीनियर डीएम। ग्रीन नोटिस कौन जारी करता है? Senior DM. S P A D में अगर कोई सिग्नल ना हो तो कौन सा मेमो जारी किया जाता है? एस पी डी यानी सिग्नल पास्ट एट डेंजर में अगर आगे कोई सिग्नल ना हो तो कौन सा मेमो जारी किया जाएगा? रीस्टार्टिंग मेमो के साथ पायलट किया जाएगा। एस पी ए डी के मामले में जब आगे कोई सिग्नल ना हो तो रीस्टार्टिंग मेमो देकर पायलट किया जाएगा। अगला है आपका एस पी ए डी के मामले में यदि गाड़ी स्टार्टर या एडवांस स्टार्टर को आंशिक रूप से पार किया हो तो कौन सा मेमो जारी किया जाएगा? यानी सिग्नल पास्ट एट डेंजर के मामले में यदि गाड़ी स्टार्टर या एडवांस स्टार्टर को आंशिक रूप से पार किया हो, पूरी तरह से नहीं, आंशिक रूप से पार किया हो, तो क्या दिया जाएगा? रीस्टार्टिंग मेमो के साथ टी थ्री सिक्सटी नाइन का थ्री बी। जब स्टार्टर एडवांस स्टार्टर को आंशिक रूप से पार करेगा तो कौन सा मेमो दिया जाएगा? रीस्टार्टिंग मेमो के साथ टी थ्री सिक्सटी नाइन का थ्री बी।
आगे देखते हैं, यदि गाड़ी बिना प्रस्थान प्राधिकार के ब्लॉक सेक्शन में प्रवेश करता हो तो कौन सा मेमो दिया जाएगा? कौन सा मेमो दिया जाएगा? रिस्टार्टिंग मेमो के साथ गाड़ी को बैक किया जाएगा। ठीक है, क्या कह रहा है क्वेश्चन? यदि गाड़ी बिना प्रस्थान प्राधिकार के ब्लॉक सेक्शन में प्रवेश करता हो तो कौन सा मेमो दिया जाएगा? रीस्टार्टिंग मेमो देकर गाड़ी को बैक किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, साधारण घायल किसे कहते हैं? जब घायल व्यक्ति 48 घंटे तक कार्य करने में असमर्थ हो जाए। कितने घंटे तक? 48 घंटे तक। जब 48 घंटे तक कार्य करने में कोई असमर्थ हो जाए तो उसे क्या कहेंगे? साधारण घायल कहेंगे। और गंभीर घायल किसे कहेंगे? तो जब कोई व्यक्ति 20 दिन तक कार्य करने में असमर्थ रहे, कितना दिन तक? 20 दिन तक। जब 20 दिन तक कार्य करने में असमर्थ रहे तो वो गंभीर घायल हो गया, और जो 48 घंटे तक कार्य करने में असमर्थ रहे तो वो साधारण घायल हो गया। आगे देखते हैं, मॉक ड्रिल कितने दिनों पर किया जाता है? तो मॉक ड्रिल कितने दिनों पर किया जाता है? प्रत्येक तीन माह में, यानी साल में चार बार। ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि मॉक ड्रिल साल में कितने बार किया जाता है? तो कितने बार किया जाएगा? चार बार। और कितने दिनों पे किया जाता है? तो क्या हो जाएगा? प्रत्येक तीन माह पे। अगला आगे है आपका, मॉक ड्रिल का आदेश कौन देता है? मॉक ड्रिल का आदेश डीआरएम देता है। मॉक ड्रिल का आदेश कौन देता है? डीआरएम। चलिए आगे देखते हैं, मॉक ड्रिल किसके पर्यवेक्षण में किया जाता है? तो मॉक ड्रिल डीएसओ के पर्यवेक्षण में किया जाता है। आदेश देता है डीआरएम, ठीक है। आदेश, मॉक ड्रिल का आदेश कौन देते हैं? डीआरएम। लेकिन डीएसओ के पर्यवेक्षण में मॉक ड्रिल किया जाता है। अगला है आपका, दुर्घटना का पहला घंटा क्या कहलाता है? दुर्घटना का पहला घंटा गोल्डन आवर कहलाता है, ठीक है। जी थ्री फॉर्म क्या है? जी थ्री फॉर्म जब गाड़ी में या स्टेशन पर मृत व्यक्ति पाए जाते हैं तो जी थ्री फॉर्म भरकर रिपोर्ट भेजी जाती है। जब गाड़ी में या स्टेशन पर कोई मृत व्यक्ति पाए जाते हैं तो जी थ्री फॉर्म भरकर रिपोर्ट भेजी जाती है। आगे देखते हैं क्या है, एसीडी गाड़ी की चाल को न्यूनतम कितना कर सकता है? यानी जब एसीडी, दो एसीडी अपने संपर्क में आएगा तो गाड़ी की चाल कितना कर सकता है? 25 किलोमीटर प्रति घंटा कर सकता है, ठीक है। दो एसीडी कब संपर्क में आता है? जब दो एसीडी तीन किलोमीटर के अंतराल में आ जाते हैं तो दोनों आपस में जुड़ जाते हैं, तो न्यूनतम दूरी, मैक्सिमम दूरी तीन किलोमीटर है, ठीक है। टाला हुआ टक्कर के बीच की दूरी कितना होता है? 400 मीटर। टाला हुआ टक्कर के बीच की दूरी 400 मीटर।
अगला है आपका दुर्घटना पाँच प्रकार का होता है। तो कौन कौन होता है? तो पहला होता है ट्रेन एक्सीडेंट। कौन कौन होता है? पहला होता है ट्रेन एक्सीडेंट, दूसरा क्या होता है? यार्ड एक्सीडेंट, तीसरा क्या होता है? इंडिकेटिव एक्सीडेंट, चौथा क्या होता है? इक्विपमेंट फेल्योर, पांचवा क्या होता है? अनयूजुअल एक्सीडेंट। तो एक्सीडेंट कितने प्रकार का होता है? पाँच प्रकार का। एक्सीडेंट कितने प्रकार का होता है? पाँच प्रकार का एक्सीडेंट होता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीन हूटर बचाने का क्या मतलब है? जब तीन हूटर बजता है उसका क्या मतलब होता है? जब तीन हूटर अगर बजता है उसका मतलब होता है दुर्घटना होना पर मेन लाइन बाधित न होना। तीन हूटर का मतलब क्या होता है? दुर्घटना होना पर मेन लाइन बाधित न होना। और चार हूटर का क्या मतलब होता है? चार हूटर का मतलब होता है दुर्घटना होना और मेन लाइन बाधित होना। तीन क्या कहता है? तीन कहता है कि दुर्घटना होगा पर मेन लाइन बाधित नहीं होगा, लेकिन चार हूटर कहता है दुर्घटना होगा और मेन लाइन बाधित भी होगा। अच्छा, अंत में है आपका छह हूटर। छह हूटर का मतलब होता है गंभीर दुर्घटना। छह हूटर का क्या मतलब होता है? गंभीर दुर्घटना। तो आज का क्लास यहाँ समाप्त होता है। दोस्तों लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अंत में बेल घंटी बजाएँ जिससे कि आपको नया नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो धन्यवाद दोस्तों, शुभ रात्रि।